MaharshtraKarniSena के चीफ अजय सिंह सेंगर के एक बयान ने बवाल मचा दिया है। tv1india को दिए गए इंटरव्यू में अजय सिंह सेंगर ने कहा कि यह देश गांधी की अहिंसा से नहीं बल्कि क्रांतिकारियों की कुर्बानी से आजाद हुआ है। उन्होंने कहा कि अब देश को संविधान पर नहीं बल्कि मनुस्मृति के जरिए चलाने की जरूरत है, तभी हिंदुस्तान सही मायने में दुनिया का सिरमौर बन सकेगा। आइए सुनाते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा।
हमारे देश के सच्चे राष्ट्रपिता NathuramGodse है और राष्ट्रपिता उपाधि गांधी को किसी ने नहीं दी है। गांधी हमारे, हमारे देश के शत्रु थे, मित्र नहीं थे। वो पाकिस्तान के मित्र थे, जिन्ना के मित्र थे। हाँ, तो उनको, अ, नेहरू को भी, जैसे हमारे देश की जो बंटवारा की वजह मेन है गांधी है। गांधी, गांधी को नहीं पूछना चाहिए हमें। गांधी ने हिंदू को सिर्फ अहिंसा पढ़ाई वाली है, बाकी धर्मों को हिंसा का समर्थन किया है गांधी जी ने। और गांधी जी अगर रहते थे तो कम से कम हमारे देश के अंदर हर कम से कम चार से पांच टुकड़े होते थे हमारे देश के अंदर। NathuramGodse को क्या जरूरत थी? हाँ, NathuramGodse हमारे महाराष्ट्र का गौरव है, बारामती का सबसे बड़ा सपुत्र है। मुझे देश के संविधान के प्रति आदरी है और आदरी रहना चाहिए। फिर वो देश के पहले कानून मंत्री, अ, बाबा साहेब आम्बेडकर, इनके प्रति भी मेरा आदरी है। और मैं चाहता हूँ कि देश को आज़ादी ये क्रांतिकारों से मिलती है और हमारे हिंदवी स्वराज्य निर्माण करने के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, पेशवे हो गए और दुर्गादास राठौड़ हो गए, मंगल पांडे हो गए, इधर भगत सिंह हो गए, इन लोगों ने जो अपनी प्राण निछावर कर दिया, इनका मार्ग से चलना बहुत ज़रूरी है। अहिंसा से देश को आज़ादी नहीं मिलती है, गांधी मार्ग से देश को आज़ादी नहीं मिली है और हमें आज़ादी क्रांतिकारों से मिली है। नाइनटीन, नाइनटीन फोर्टी सेवन में हमारा देश आज़ाद हो गया। आज़ादी के बाद में हमें लगा कि हमारे देश का विकास हो जाएगा। हमारे देश की अगर न्यू देखते हैं तो सबसे पुराना राष्ट्र, पाँच हजार साल का इतिहास है और तीन सौ साल का अमेरिका आज कहाँ से कहाँ चला गया, स्विट्जरलैंड कहाँ से कहाँ चला गया। तुम चीन को देखो, जर्मनी, जापान को देखिए, ये विकास कर रहे हैं और हम बाबा आदम के ज़माने में जा रहे हैं यहाँ पे कि डॉक्-, आदरणीय डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने यह कदा भी नहीं कहा कि आरक्षण पूरी जिंदगी भर दो करके। उन्होंने एक समय सीमा तय की है, उनको पता है कि आगे चल के अराजकता बढ़ सकती है, आरक्षण की वजह से गुणवत्ता को और मेरिट को कुचला जा सकता है। जिस देश के अंदर गुणवत्ता अगर कुचल जाए तो वो देश विकास नहीं करेगा, वो देश का भकास हो जाएगा, वो देश बर्बाद हो जाएगा उसके अंदर।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1India Live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।